ये लोग अगर इनको पैसा मिल जाएगा धर्म परिवर्तन के लिए तो लाइन क्यों नहीं लगा रहे ये लोग? इनका धर्म इतना ज़्यादा वो दिमाग में इनकी सोच विचार इतनी है तो वहाँ पैसे के लिए तो ये सब कुछ कर लेंगे, पैसे के लिए ज़िंदगी बेच लेते हैं, जान बेच लेते हैं और अपना शरीर बेचते हैं, तो ये इनके लिए धर्म कोई बड़ी बात नहीं है।
बिल्कुल। जी। हम्म। सही बात है, सही बात है।
ये फालतू की बातें जो करते हैं लोग।
क्या आपने कोई धर्म परिवर्तन किया है या आपका हुआ है?
और जो लोग विरोध कर रहे हैं वो भी इसी सोच से, बात धर्म की परिवर्तन की बात आ गई, उनको असल में पूछा जाए कि आपको क्या लगता है कि धर्म क्या है, उनको पता नहीं कि धर्म है क्या।
हम्म। हम्म।
अच्छा, धर्म परिवर्तन होता क्या है, उनको पता नहीं वो है क्या। तो कहते हैं जबरदस्ती किया।
हम्म।
जबरदस्ती माँ बाप ना अपने बच्चे को आधी रोटी ज़्यादा नहीं खिला सकते, जबरदस्ती।
सही बात है। लोग तो सवाल करेंगे ही और वो करते ही है। आपने एक बात नोटिस की होगी, जब भी आप खाना खा रहे हो लोग बोलते हैं खाना खा रहे हो।
हाँ। <laughs> नहीं नहीं, मैं तो सोच रहा था खाना खा लो, मैं देखता हूँ कि टेस्ट करके।
<laughs> हाँ, अक्सर लोग विश्वासियों से ये भी सवाल करते हैं कितने पैसे मिले, तो आपको भी क्या कभी पैसे मिले या फिर किसी को पैसे सच में मिलते हैं जब यीशु पर कोई विश्वास करता है तो?
हाँ, ये सही बात है। यस, आओ देखा ना ताओ, हर किसी को मैं लपेट देता था। खैर वो <laughs>
लपेट देता था मीन्स क्या? <laughs> लोग इसका गलत मतलब समझेंगे।
मतलब ये है कि
प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की। स्वागत है आपका फिर से एक और बार visionary radio and tv पर द पॉडकास्ट शो में। आज हम फिर से आपके साथ एक नया सवाल लेकर आए हैं और ये सवाल वो सवाल है जो आपके होते हैं। जब भी कोई व्यक्ति नया प्रभु में आता है, जब वो विश्वास करता है तो उससे बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं। लेकिन आज हमारे साथ इन सवालों का जवाब देने के लिए खुद पास्टर है जो अपने एक्सपीरियंस से भी आपके साथ शेयर करेंगे और हमें बताएंगे कि जवाब जो है किस रीति से दिया जाना चाहिए। जब लोग सवाल करते हैं तब वहाँ से भागना नहीं चाहिए, परंतु हर सवाल का जवाब होता है। आप इस वीडियो में उन जवाबों के बारे में सुनेंगे। सो आइए स्वागत करते हैं, हमारे साथ है pastor Akashdeep Sharma ji. Welcome pastor, स्वागत है आपका पॉडकास्ट शो में।
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया।
हमारा आपसे सवाल है जो एक कॉमन सवाल है लोगों से जो पूछा जाता है, वो है धर्म परिवर्तन। लोगों से पूछा जाता है तुमने धर्म परिवर्तन कर लिया, ये है वो है। मेरा सवाल आपसे है, आप पास्टर हैं, क्या आपने कोई धर्म परिवर्तन किया है या आपका हुआ है?
धर्म परिवर्तन ये शब्द जो है ना, मैं एक बात इसको अलग अलग रीति से, कई बार मैंने अलग अलग रीति से इसके बारे में बोला है और कई साल हो गए मुझे बोलते हुए।
हम्म। जी।
तो अगर बात करें धर्म परिवर्तन की, तो मैं हमेशा एक लाइन बोलता हूँ जो मैंने बहुत सौ को तो सिखा भी दी है। शब्द धर्म जहाँ आता है वहाँ भ्रम पैदा होता है। मतलब जहाँ लोग धर्म की बात करना शुरू करते हैं, ये धर्म का काम है, धर्म का काम है, धर्म का काम है, असल में ये धर्म का काम कैसे है उस पर भी विचार किया जाना चाहिए।
हम्म।
हम सोचते ही नहीं, हम विचार करते नहीं, बोले यार गली जाना नहीं तो पूछना क्यों रास्ता, तो इसलिए बोला किसी ने सुन लिया और आगे बढ़ गए।
जी।
आप ये काम करना छोड़ो यार, इस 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 पॉइंट पे बात नहीं करनी अपने को।
हम्म।
ये नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी है, सोच विचार वो यही है, आगे बोल सोचते ही नहीं वो।
राइट।
उदाहरण के लिए अगर मैं आपको बताऊं कि आप अगर कोई कोई ब्रांड का नाम पढ़ रहे हो, ब्रांड का नाम जैसे बिसलेरी पानी की बॉटल आती है, अभी बिसलेरी की जगह आता है बीसूलरी आ जाता है, है ना।
जी। ओके। अच्छा।
तो ऐसे नाम जो है लोग चेंज करके अपना जो है उसी कलर, उसी डिज़ाइन और उसी फॉन्ट में बेचना शुरू कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारी नज़र में, एक नज़र में तो बिसलेरी है,
हम्म हम्म बिकॉज़ हम पहले से ओवरव्यू कर रहे हैं और उसको स्पेलिंग भी नहीं पढ़ रहे।
स्पेलिंग भी नहीं पढ़ रहे, याद भी नहीं है बिसलेरी की स्पेलिंग क्या है, बस शक्ल देख लिया बस हो गया बिसलेरी।
हाँ। <laughs> जी जी।
तो ये क्या है, ऐसे परसेप्शंस अगर लोगों के होते हैं जो ये सोचते हैं कि धर्म का काम है, आगे बढ़ जाओ, और जो लोग विरोध कर रहे हैं वो भी इसी सोच से, बात धर्म की परिवर्तन की बात आ गई, उनको असल में पूछा जाए कि आपको क्या लगता है कि धर्म क्या है, तो उनको पता नहीं कि धर्म है क्या।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, धर्म परिवर्तन होता क्या है, तो उनको पता नहीं वो है क्या। तो कहते हैं जबरदस्ती किया।
हम्म।
जबरदस्ती माँ बाप ना अपने बच्चे को आधी रोटी ज़्यादा नहीं खिला सकते, जबरदस्ती जबरदस्ती आधी रोटी ज़्यादा नहीं खिलाते।
सही बात है।
चलो आज तो आपने खिला भी दी होगी मारपीट के, अगले दिन खिला लोगे आप, कितने दिन खिलाओगे ज़बरदस्ती?
हम्म। हम्म।
ये ज़बरदस्ती किसी के साथ नहीं होती। रही बात जोर ज़बरदस्ती, धोखा, that is almost impossible things. तो ये कॉन्सेप्ट ही गलत है। जब लोग पूछते हैं ना धर्म परिवर्तन, मुझे समझ नहीं आता। देखिए सिंपल सीधे शब्दों में, पहले मैं किसी और पर विश्वास करता था, आज मैं यीशु पर विश्वास करता हूँ।
जी।
बहरहाल अगर मैं ये सब बातें उनको सिखाऊंगा, समझाऊंगा, तो वो ये समझने वाले नहीं।
हम्म हम्म जी।
तो जब लोग सवाल पूछते हैं, जब आपका दूसरे तरीके, यही सवाल मैं दूसरे तरीके से मैं बता रहा हूँ, जब वो पूछते हैं तो डेफिनेटली पूछते हैं।
जी।
हमारे कुछ लोगों की मानसिकता है कि जब अगर ये पूछ रहा है तो हमारा सताव हो रहा है। ये सताव नहीं है मेरे प्रियो।
हम्म हम्म
मान लो कि अगर आप स्कूल में एक पेंसिल चुरा ली है आपने, या फिर स्कूल में कोई घटना घट गई है, तो उसके बारे में तो सवाल जवाब होते हैं।
हम्म। जी।
अच्छा, कोई गिर गया है रास्ते चलते, या कोई बीमार हो गया है, आपके घर परिवार का क्या है, आपके घर परिवार में आपस में झगड़े चल रहे हो, कोई भाई के बारे में पूछता है, कोई बहन के बारे में पूछता है, कोई माँ बाप के बारे में पूछता है।
ऑफ कोर्स।
मेरे माँ बाप का जो है नहीं बना, और पुलिस केस, कोर्ट केस, मैंने वो सब कुछ देखा है।
हम्म।
उसकी वजह से आज जो है मेरे मेरे पास ना कई सारे ट्रोमाज हैं। ट्रोमाज मतलब चोट है, मानसिक चोटें समझ लीजिए आप इसको।
हम्म। ओके।
ऐसी कुछ मानसिक चोटें हैं। मैं तो खैर by the grace of God ये सब चीज़ों को अच्छे से समझता हूँ, कभी ये मेरे मुझ पर हावी नहीं हुए।
जी।
लेकिन it is really hard for me to say something, mom या माँ कहना बहुत मुश्किल होता है, बिकॉज मैं उन सब चीज़ों से गुजरा हूँ। तो ये जब उनका नहीं बना, अब जब कभी कोई मुझसे पूछ लेता है कि आपकी मम्मी के क्या हाल है, आपके पिताजी के क्या हाल है, तो इस काइंड ऑफ you know ऐसा लगता है जैसे पिताजी तो मेरे साथ रहते हैं, लेकिन ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझ में हमला कर दिया।
हम्म हम्म।
तो अगर कोई आपसे ये पूछ लेता है कि आपने यीशु पर विश्वास किया, तो इसमें चिढ़ने वाली बात क्या है?
सही बात है।
आप इसको जो है सताव के रूप में क्यों देखते हो?
राइट राइट।
एक और नज़रिए में बात बताऊंगा, अगर इस चीज़ को देखेंगे तो कोई छोटी छोटी चीज़ें हो गई। अगर आपके बारे में कोई आपके पास्ट के बारे में पूछ ले, किसी किसी के गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला मैटर है, भी आपकी पुरानी गर्लफ्रेंड का क्या हुआ, मान लो कि एक आदमी की इसने शादी टूट गई हो, या पहली पत्नी का देहांत हो गया हो, या पहले पति का देहांत हो गया, दूसरी अगर किसी ने पूछ लिया तो दिल को ठेस लगती है।
हम्म। जी।
ये जो ठेस लगती है, आप इसको सतावी क्यों बोलते हैं?
हम्म। जी।
भाई हो सकता है कोई जानना चाह रहा हो।
यस, और सवाल लोगों के ऐसे होते हैं ना कि लोग तो सवाल करेंगे ही और वो करते ही है। आपने एक बात नोटिस की होगी, जब भी आप खाना खा रहे हो लोग बोलते हैं खाना खा रहे हो।
हाँ। <laughs> नहीं नहीं, मैं तो सोच रहा था खाना खा लो, मैं देखता हूँ कि टेस्ट करके।
<laughs> हाँ, तो जो कर रहा है इंसान उसके लिए भी देखकर भी लोग सवाल करते ही हैं। तो ये लोगों की आदत है जो हम में भी है।
Yes yes, it's not bad.
right. हम्म।
आप उस चीज़ को अलग नज़रिए से मत देखिए। धर्म परिवर्तन, ऑफकोर्स धर्म परिवर्तन क्या है, that is nonsense. सवाल ये प्रॉब्लम किसको है? ये प्रॉब्लम उसको है जिसको धर्म परिवर्तन शब्द के ऊपर राजनीति करनी है, या धर्म परिवर्तन शब्द जिसको कोई व्यक्तिगत फा, फायदा हो रहा है।
जी। हम्म।
नेताओं को फ़ायदा होता है, बाकी और किसी को कोई फ़ायदा नहीं होता। हाँ, कुछ लोगों को, जो लोग इसमें आगे बढ़कर हिस्सा ले रहे हैं उनको भी फ़ायदा होता है, वो जेल की रोटियाँ तोड़ते हैं, ये उनका फ़ायदा है।
हम्म। जी।
क्योंकि आए आए या दिन कभी कोई न किसी दिन पकड़े जाएंगे और पकड़े जाएंगे उनके ऊपर केस चलेगा और वो केस ज़िंदगी भर उनको गुजारना पड़ेगा।
हम्म। जी।
ये अनुभव लोगों के हैं। बहरहाल इस शब्द का, इस काम का, इन बातों का कोई अर्थ नहीं है।
तो यीशु पर विश्वास करना या मैं कहूँ कि चर्च जाना, पुरानी चीज़ों को छोड़कर परमेश्वर की ओर बढ़ना, ये कोई धर्म परिवर्तन की क्रिया नहीं है।
Exactly not. Problem क्या है, कई जगहों पर शैतान वाकई में इस्तेमाल करता है लोगों को आपको तंग करने के लिए।
हम्म।
वाकई में होता है, ऐसा नहीं कि नहीं है, विरोध नहीं है, बहुत ज़्यादा है विरोध।
हम्म। हम्म। जी।
हमारे शहर में है, हमें भी है, हम भी खुद भी जो है सताव को देखते हैं, आए दिन बहुत सी बातें हैं।
जी।
अभी ये ऑनलाइन पर जितने लोग गालियाँ सुना रहे हैं, इतनी तो मैंने कभी वैसे कभी नहीं सुनी है। तो वही बात है, कहानी है, बहुत सारी चीज़ें और सब कुछ है।
<laughs> राइट। जी।
खैर, तो कहने का अर्थ है कि ये सब पर है, पर जब मैं यीशु पर विश्वास आ रहा हूँ, ये धर्म परिवर्तन नहीं है।
हम्म।
मतलब अब तो मैं सच्चे ईश्वर के पास आया हूँ, पहले तो मैं खोया हुआ था। बाइबल बोलती क्या है? बाइबल बोलती है मैं खोए हुओं को ढूंढने आया।
जी।
यीशु ने यही तो कहा, मैं खोए हुओं को ढूंढने आया।
राइट।
उसने ये थोड़ी कहा कि मैं हिंदू को, मुस्लिम को, सिख को, ईसाई को, मैं तो मैं गवाही के लिए मैं मना कर देता हूँ लोगों को। मैं पहले हिंदू था, मैंने भाई मेरे को हिंदू की गवाही नहीं चाहिए, मेरे को खोए हुए की गवाही चाहिए।
हम्म।
मैं जितनों की testimony लेता हूँ, लेट्स टॉक पे जितनों की बात करता हूँ, I don't want to take this word.
जी।
ये वर्ड वर्ड के पीछे कुछ ना कुछ कारण थे। मैं कहूँगा जो लोग बाहर से आए थे, जो साउथ India से, और सब लोगों ने, उन लोगों को सामने ऐसी परिस्थितियाँ थी, तो लोगों को बताने के लिए कि देखो मैं किस परिवार से आया, तो उन्होंने बताया, which was not wrong actually, गलत नहीं था।
सही बात है। हम्म। हम्म।
पर आज के समय में ये गलत हो रहा है, इसका परिणाम, हाँ
हाँ, गवाही देने का भी सही कॉन्सेप्ट है एक, अगर उसको समझ लिया जाए तो चीज़ें सुधर सकती है।
एग्जैक्टली। तो अगर मैं बात करूं इसको इस रीति से देखो कि मैं खोया हुआ था, यीशु खोए हुओं को ढूंढने आया, वो धर्म परिवर्तन करने नहीं आया, परंतु मुझे धर्मी बनाने आया।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और धर्मी किसी धर्म के लिए नहीं है।
मुझे वो मेरा और परमेश्वर के बीच का रिश्ता तय करने आया है।
यस,
यही है धार्मिकता बाइबल के वचन के अनुसार। धार्मिकता मनुष्य और परमेश्वर के बीच के रिश्ता।
राइट। सो ये एक सही बात है जिससे हम जान लें। देखिए, आप इतना लंबा लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर सकते, लेकिन एटलीस्ट आपको पता होगा तो आप इस बात से इरिटेट नहीं होंगे कि आपने कुछ गलत नहीं किया यीशु पर विश्वास करके, आपने सच्चे खुदा को चुना है, तो ये कोई गलत डिसीजन नहीं है।
That's true.
और एक और सवाल मुझे आपसे पूछना है, और वो सवाल ये है, अक्सर लोग विश्वासियों से ये भी सवाल करते हैं, कितने पैसे मिले?
हाँ, ये सही बात है।
तो आपको भी क्या कभी पैसे मिले, या फिर किसी को पैसे सच में मिलते हैं जब यीशु पर कोई विश्वास करता है तो?
यस, हम अगर किसी की कुछ मदद करते हैं, मान लीजिए प्रभु ने हमें कहा है हमेशा कि तू अपने भाई की चिंता करना, अपने भाई से अपने समान प्रेम रखना।
जी।
अगर मेरे भाई के पास मोजे नहीं है, अगर मेरा भाई जो है कंबल के बिना परेशान हो रहा है सर्दी से, तो मुझे अपना कंबल देने में या एक नया कंबल उसको खरीद कर देने में, अगर आप सोचते हो कि ये मैंने पैसे की कोई मदद की, तो ये गलत गलत नहीं है।
हम्म। सही बात है, सही बात है।
ये तो मानवता है,
दुनिया भी ये लोग कर रहे हैं ये सब कुछ।
कर ही रहे हैं, राइट।
जी।
कोविड में हमने देखा कैसे कैसे लोगों ने अपनी जान तक गंवा दी लोगों की जान बचाने के लिए। लोगों ने जान दी है लोगों को बचाने के लिए।
सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल।
और ये लोग विश्वासी लोग नहीं थे। विश्वासी लोगों के अलावा भी बात करूं तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो सांसारिक लोग हैं, जो अपने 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 विश्वास को फॉलो करते हैं, और उन्होंने समझे ना समझे, जाने अनजाने में दूसरों की सेवा के लिए जान गंवाई है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
हम इस बात को इनकार नहीं कर सकते। प्रभु के सेवकों ने बहुत काम किया, और औरों की भी बात करूं मैं तो चारों तरफ देखना चाहिए, हमेशा एक तरफ से नहीं देखना चाहिए।
राइट। बिल्कुल बिल्कुल।
फिर अगर इस बात को कहा जाए कि कि हमें कुछ पैसा मिला है या ये कुछ मिला है, ये सब बेमानी बातें हैं। That is impossible. और किसी के पास पैसा है तो वो अपना घर बनाएगा भाई, या फिर आपका घर बनाएगा, कोई दूसरे का घर नहीं बनाएगा।
सही बात है, सही बात है।
क्या करेगा, फायदा क्या होगा उसको, मुझे ये बात जानना है। ऐसा करके उसको मिलेगा क्या?
जी।
आप किसी को नाप नहीं सकते कि बस ने की मदद की है या कुछ ऐसा किया है।
जी।
अगर हम लोग किसी की मदद करते हैं तो ये हमारा काम है।
राइट।
मतलब मतलब तुम जो है, अगर तेरे भाई की ज़रूरत, बाइबल में साफ साफ लिखा है, उसे अगर नंगे हो तो ये मत कहना कि भाई तू कल आ या परसों आ या कल मैं तेरे लिए करूँ, आज उसके लिए करूँ, उसकी आज ज़रूरत है।
हम्म। जी।
तो ये अगर देना लेना, अगर इसको कोई ये कहता है कि धर्म परिवर्तन के लिए पैसा दिया गया, ये सब बातें हैं, तो बेमानी बात है।
जी।
मैं कहूँगा ये मूर्खता भी है ऐसी बात कहना।
राइट।
और जो लोग इस पर विश्वास करते हैं उनको फिर से सोचना चाहिए कि क्या पैसा देने के लिए आप किसी को पैसा दोगे क्या? आप किसी, आपकी जेब से अगर जो है पाँच सौ हज़ार रुपये चर्च में दान देने के लिए नहीं निकलता, कोई बाहर देगा क्या? यहाँ पास्टर्स की हालत देखो कैसी हो रही है, हमारी हालत हम कैसे चलते हैं ये परमेश्वर जानता है, मुझे वो बोलने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर हम ये देखते हैं, ये कहते हैं कि पैसा दिया लिया, ये नॉनसेंस बात है।
राइट।
लोग ये, अब हमारा प्राइमरी स्कूल है, हम ये गरीब बच्चों के लिए करते हैं। लोग ये सोचते थे कि भाई सरकार ये तो बहुत पैसा आता है, इनके पास ये सब कुछ आता है। आज वो सब जानते हैं कि नहीं स्कूल में जाना पड़ेगा तो पैसा दें, देना पड़ेगा। और यही हमारे यहाँ है।
बिल्कुल।
हमारे यहाँ चर्च में कभी कोई नहीं बोल सकता कि ये सब बातें, क्योंकि हमने वही सब चीज़ें रखी।
यस।
बात ये, इन बातों को भी समझना और देखना बहुत ज़रूरी है।
अगर बात करें हम तो धर्म परिवर्तन के बारे में भी आपने सुना, आपको सही रीति से पता होना चाहिए चीज़ें और व्यवस्थाएं क्या है, ऐसा कुछ नहीं है। और दूसरी बात ये लोगों के दिमाग में जो ये बात है पैसों से लेकर कि कितने पैसे मिलते हैं, अगर आप, मैं आपको बताऊं, देखिए अगर आप सच और सत्य के मार्ग पर चलेंगे तो डेफिनेटली डेवलपमेंट होगा ही।
हम्म हम्म।
लेकिन लोग तो इस बात को लेकर भी बोलेंगे अब विश्वास में आने के बाद अगर इंसान ईमानदारी से चल रहा है और उस ईमानदारी में भी परमेश्वर उसको इतनी बरकत देता है कि वो अपने जीवन को सुधार लेता है।
ये ये जो शब्द कहा ना बरकत वाली बात, यही बात है।
जी हाँ,
लोग पहले पैसा कमाते थे जो प्रभु में नहीं है, और वो पैसा एक मार्ग से आता, सात मार्ग में से भाग जाता।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल
जैसे कि बाइबल में व्यवस्था विवरण अट्ठाईस पद में जो उनका है, सात मार्ग से निकल जाता।
हम्म जी
लोग की बात यह है, आज प्रभु में यह है कि प्रभु बरकत दे रहा है, जो है उसमें बरकत है, बच्चों में और परिवार में सब बातों में, क्योंकि हमारे मस्तिष्क शुद्ध शुद्ध हैं, हम आत्मिक रीति से चलने की कोशिश करते हैं, तो आशीष की बारिश हम पर होगी कि नहीं होगी?
जी राइट, बिल्कुल। और अगर आप अपने पास्टर आपने भी नोटिस किया हो, जब प्रभु में लोग आते तो सिर्फ उनका फाइनेंशियली चीज़ें नहीं बदलती बल्कि फिजिकली चीज़ें भी बदल जाती है।
बिल्कुल।
मैंने रिसेंटली देखा था एक कपल हमारे बीच में आया था और जब वो शुरुआत में आए तब उनका ड्रेसिंग सेंस भी ठीक नहीं था, है ना, फेस भी ठीक नहीं था, उनका तैयार होने का तरीका भी ठीक नहीं था, और जस्ट वो यूं ही अपनी ज़िंदगी को जी रहे थे जैसे तैसे भी।
हम्म,
लेकिन जब वो प्रभु में आने लग गए तब वो अपने आप को थोड़ा संवारने भी लगे, उनके कपड़े अब साफ सुथरे दिखने लगे, क्योंकि वो जानते कि जब हम परमेश्वर के पास जा रहे हैं तो हमें अच्छा बनकर जाना है, डिसेंट बनकर।
ठीक बात है, ठीक है, बिल्कुल सही है,
और ऐसे ही ये छोटी छोटी चीज़ें जिसमें धीरे धीरे डेवलपमेंट होता रहता है, और ये और कहीं से नहीं, सिर्फ परमेश्वर ही ये लोगों को सिखाता है।
बिल्कुल ट्रू, बिल्कुल ट्रू।
अगर आपकी बात करें तो अगर आपकी फ़ोटोज़ जब पुरानी हम देखते हैं तो <laughs> हंसी आती है, because वो एक ज़माना भी था और परिस्थितियाँ थी और उसी हिसाब से रहा करते थे। लेकिन अगर आज सिर्फ दो जोड़ी कपड़े भी है तब उन दो जोड़ी को भी अच्छे से धोकर प्रेस कर कर हम लोग पहन रहे हैं और सब कुछ अच्छा दिख रहा है।
हम्म।
तो इसका मतलब ये नहीं है कि पैसे मिल रहे हैं इसलिए चीज़ें सुधर रही है।
पैसे मैं, तुम्हें मालूम है, आप, आप लोग सब जानते हो यहाँ की परिस्थिति क्या है।
हम्म
मेरे कपड़े स्टूडियो में ज़रूर मैं कपड़े सब रखता हूँ, ये पहनता हूँ, लेकिन ये मेरे कपड़े नहीं है।
हम्म
बहुत सारे कपड़े दूसरों के पुराने कपड़े हैं जो उनके यूज़ किए हुए हैं, मैं उन्हें फिटिंग करके अपने साइज़ का करके जैसा तैसा पहनता हूँ।
राइट,
ठीक है, फाइन, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता।
इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
हाँ, तो it's okay.
बस हमें यह है कि हमें सब कम में चीज़ों में, सब चीज़ों में अच्छे से बनकर रहना चाहिए, सब चीज़ों को अच्छी रीति से मैनेज करना चाहिए।
Yes yes,
सो, जब पैसों से रिलेटेड बात चल रही है, एक इंसिडेंस मुझे याद आ रहा है पास्टर, आपने मुझे एक बार बताया था, मैं वो कहानी जानना चाहूँगा और हमारे श्रोता जो सुन रहे हैं उनको भी वो जानने में बड़ा मज़ा आएगा। आ, वो स्टोरी जो आपने बताई थी, एक व्यक्ति जब आपको बोल रहा था तुझे तो बहुत पैसे मिले हैं, जब ऐसी परिस्थिति आपकी आंखों में आंसू थे, please थोड़ा सा बताइए।
okay okay okay, हाँ, यस यस यस, वो वाकई में एक मज़ा, आज जब भी कभी याद आती है तो मुझे मज़ा आ जाता है वो ये याद करके।
हम्म
मैं 2005 में जब फेथ में आया, उसके बाद मैं ज्वेलरी का बिज़नेस करता था। छोटी सी फैक्ट्री हुआ करती थी, वर्कर्स काम करते थे, सब कुछ कहानियाँ थी, लेकिन बहुत सीरियस सिचुएशन हो गई।
हम्म।
और जब मैं प्रभु में जाने लगा तो मेरा विश्वास बढ़ गया और मैंने अपने आप को परमेश्वर के हाथों में सौंपा।
हम्म।
हर चीज़ में परमेश्वर के हाथों में सौंपता, आगे बढ़ता, दौड़ता। एंड you know what, क्या होता है कि आ, मेरे विश्वास के कारण अब सब कुछ बिगड़ गया है। अब लोग जो हैं जो है मुझे बहुत तंग करने लगे, क्योंकि ये फैक्ट्री क्या है, एक कच्ची बस्ती में थी और वर्कर्स वहाँ मिल जाते थे आसानी से, तो सस्ते वर्कर मिल जाते थे, उतनी कमाई थी, उतनी व्यवस्था थी, इसलिए मैं वहाँ का लगा रहा था मैंने फैक्ट्री उन्हीं की फैक्ट्री बस्ती में।
ओके। ओके, ओके। हम्म।
तो वहाँ पर कुछ ऐसे लोग थे जो उज्जड़ हैं, अनपढ़ और इस तरह के लोग जो बिना किसी बात को समझे हुए, तो वो लोग, अरे तुझे तो बहुत पैसा मिला है, ये सरदार थे, जयपुर की बात, तुझे तो बहुत पैसा मिला है, तुझे बहुत पैसा मिल रहा है, वहाँ पे बहुत मिल रहा है।
जी। हम्म।
मैंने कहा बहुत मिल रहा है, कहाँ मिल रहा है? मैंने बहुत तहजीब तमीज़ से बोला और उनको मैं बहुत अच्छा रिस्पेक्ट ही करता था कि मुझसे तो उम्र में बड़े ही थे वो। और बोले मैं मिल रहा है, मैं मैं दिला रहा हूँ तेरे को, चल मेरे साथ। और वो पकड़ के मुझे, मैंने कहा चल अब तो चल, तू मुझे भी दिला, राइट।
ओके।
मैं जानता था कि ये सब फालतू की बात है, और जैसे ही मैं उसको बोला चल मेरे साथ, तो फिर वापस बिखर जाए।
हाँ।
अरे मुझे मालूम है ये सब लोग फालतू लोग हैं।
हाँ। जी।
अगर ये राशन की दुकान पर जाने के लिए ना लड़ जाते हैं, सिर्फ पाँच किलो चावल के लिए, दो किलो ये चीनी के लिए लड़ जाते हैं ये लोग, अगर इनको पैसा मिल जाएगा धर्म परिवर्तन के लिए तो लाइन क्यों नहीं लगा रहे ये लोग?
हम्म।
इनका धर्म इतना ज़्यादा वो दिमाग में, इनकी सोच विचार इतनी है, तो वहाँ पैसे के लिए तो ये सब कुछ कर लेंगे, पैसे के लिए ज़िंदगी बेच लेते हैं, जान बेच लेते हैं और अपना शरीर बेचते हैं, तो ये इनके लिए धर्म कोई बड़ी बात नहीं है।
बिल्कुल। जी। हम्म। सही बात है, सही बात है।
ये फालतू की बातें जो करते हैं लोग, कोई भी बात ऐसी नहीं। मुझे मालूम है जब चर्च में जाते हैं ना, आज के दिन तक तो ये जितने लोग सुनने वाले हैं या उनकी बात है, जो और भी लोग जो बाहर बैठे हैं लोग जो जो नहीं, जो प्रभु को नहीं जानते, ये अपनी जेब से ना, अपनी जेब से एक आदमी जो है पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये भी मंदिर में डालने के लिए नहीं निकालता।
सही बात है।
लेकिन प्रभु में जब हम आते हैं तो प्रभु का वचन हमें कहता है कि दस प्रतिशत, नए नियम में प्रतिशत वाली बात अब है नहीं, पुराने नियम में था हमारे पास दस प्रतिशत देना है। नए नियम में क्या है हमारे पास, जो है जो बेस्ट हम आत्मा से देते हैं, मिनिमम दस परसेंट, बल्कि उससे भी ज़्यादा देना है अब तो प्रभु को।
हम्म, हम्म।
अब हम देते हैं, अब हम समर्पित करते हैं, खुशी से करते हैं, आनंद से करते हैं, और जिन्होंने किया है उन्हें बहुतायत से आशीष मिलती है, कभी वो बचते नहीं इन चीज़ों से, उन्हें कमी नहीं पड़ती।
जी।
जो कमी है ना उसमें भी परमेश्वर उनके लिए भलाई उत्पन्न करता है। तो कहना बोलना ये सब व्यर्थ की बात है। मेरी मेरी मैं विश्वास में आया, मेरी मशीनें बिक गई, मेरा मेरा बिजनेस ख़राब हो गया, मैं आंसुओं से भरा हुआ था, रो रहा था, लेकिन लोगों को वो दिख नहीं रहा।
हम्म।
परंतु उस समय भी ना मैं अकेला था, इतने सब, मैं कहूँ शायद अगर मैं इसे सताव नहीं कहता, मेरे लिए सताव नहीं, मेरे लिए तो आनंद की बात है ये।
हम्म।
तो लोगों लोग कहेंगे मुझे सता रहे हैं, पर जब मैं वहाँ था लोगों ने मुझे बहुत कुछ बोला, इतना सब हल्ला मचाया और पचास आदमियों के बीच में बेइज्जती हो रही है मेरी, और मैं खड़ा था, मशीनें बिक गई और सब मेरा बिजनेस जा रहा है, ख़त्म हो रहा है, मुझे अब नौकरी करनी पड़ेगी।
जी। हम्म।
एज अब तक तो मैं मालिक बनता था, भले ही कमाई होती नहीं होती, लेकिन मालिक था मैं फिर भी, लेकिन अब मैं नौकरी करूँगा।
जी।
प्रभु में आने के बाद मैं प्रभु से ये प्रार्थना कर रहा हूँ, प्रभु ये मेरा बिजनेस जो है आगे बढ़े और आगे बढ़े किस लिए? मेरे लिए नहीं, मेरे परिवार के लिए। मेरे घर में मेरे पिता और मेरी छोटी बहन, बस हम दो ही लोग, बीच वाली बहन की शादी हो चुकी थी बस, और दो, दो ही लोगों की देखभाल करनी है मुझे और कुछ नहीं करना है।
हम्म। जी।
उस समय मैं डैडी भी कुछ ना कुछ तो कमाते थे, परिस्थितियाँ खराब होने के बावजूद भी।
हम्म।
लेकिन कहा, कहने का अर्थ यह है कि मैं इसे सताव नहीं कहता, मैं इसे कहता हूँ कि वो मेरे लिए जो भी था, लेकिन उस दिन में जो है मैंने जो बल पाया आत्मा में, उस दिन लिटरली पवित्र आत्मा परमेश्वर उसका वचन जो प्रभु का जो मेरे जीवन में था, मैं उसको पकड़े रहा, खड़ा रहा। मैं ये कह रहा मेरा मेरा युद्ध यहोवा लड़ेगा, मेरे लिए परमेश्वर कार्य करेगा, और वही हुआ।
Praise the Lord.
कुछ और दिन मैंने तकलीफ़ उठाई, लेकिन धीरे धीरे कुछ सालों तक तकलीफ़ उठाई, उसके बाद भी मेरा हिया बना रहा। और फिर दो हज़ार रुपये मैं कमाता था, उसमें भी मैं लोगों को उधार देता था। That was the story.
Praise the Lord. So ये है कहानी इन सब सवालों के पीछे। आप इस बात को अच्छी रीति से जानते हैं और जो लोग आप सुन रहे हैं, जो लोग बिना किसी जानकारी के किसी को कुछ भी बोलते हैं और इन चीज़ों को फैलाते हैं, ज़्यादातर जो बात करने वाले हैं धर्म परिवर्तन के बारे में, पैसों के बारे में, ये वो लोग हैं जिनको चर्च का सी भी नहीं आता, यानी कि वो कभी चर्च गए भी नहीं हैं। तो इसलिए आप उन सब बातों की वजह से ज़्यादा परेशान ना हो। उनकी जब आप बात सुनते हैं तब उन्हें सिर्फ ऐसे बोलिए, अच्छा ऐसा है तो कभी प्लीज़ आप भी आओ ना चर्च, आपको भी हम इन्विटेशन दे रहे हैं, प्लीज़ आइए, देखिए व्यवस्थाओं को देखिए, उसके बाद आप कुछ बोलिए। अगर नहीं तो ऐसे लोगों से बहस करने की ज़रूरत नहीं है। इससे अच्छा है कि हम और दूसरे दो लोगों को सुसमाचार सुनाएं।
That's true.
आमीन। सो परमेश्वर आपको आशीष करे।
Amen.
आई होप इस पॉडकास्ट शो में आपको इन सवालों का जवाब मिला है। आगे हम और भी सवालों पर बात करेंगे, सो हमारे साथ बने रहिए visionary radio and TV पर आगे के प्रोग्राम्स के लिए। प्रभु आपको बहुत आशीष करे। और यदि आपके मन में कुछ सवाल है तो इसी वीडियो में आप कमेंट करके हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। सो प्रभु आप सबको बहुत आशीष करे। थैंक यू सो मच हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए। Praise the Lord, God bless you.
Amen. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम कौन हैं, कहाँ से हैं और क्या हैं। आइए visionary Radio और टीवी पर संगति करेंगे मिलकर एक साथ। Let us join together Visionary Radio और टीवी चैनल पर। आमीन।